नहीं करे कि एक वस्तु का विक्रय मूल्य जो है दो लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस रुपये है। एक दुकानदार इसकी कीमत को इसके क्रय मूल्य से पंद्रह परसेंट अधिक अंकित करता है और दस परसेंट का छूट देता है। तो आपको बताना है कि इसका क्रय मूल्य क्या है, यानी कि selling price sorry cost price क्या है। सेलिंग प्राइस हमें कितना दिया गया, एसपी दिया गया है दो लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस रुपये। ठीक है, अब क्वेश्चन में करें कि इसके जो कॉस्ट प्राइस है इसे पंद्रह परसेंट अधिक अंकित करता है, यानी कि एमआरपी कितना हो जाएगा। अगर हम कॉस्ट प्राइस को सौ माने तो एमआरपी हमारा कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह। और एमआरपी में क्या कर रहा है, दस परसेंट का छूट दे रहा है, यानी कि दस परसेंट के दस परसेंट का छूट देगा एमआरपी पर कितना छूट दे रहा है, ग्यारह दशमलव पाँच का, यानी कि ग्यारह दशमलव पाँच का छूट दे रहा है। तो एक्चुअल में इसका जो सेलिंग प्राइस है कितना हो गया, एक सौ तीन दशमलव पाँच, और यही एक सौ तीन दशमलव पाँच की वैल्यू क्वेश्चन क्वेश्चन में दी गई है दो लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस रुपया। अब कैलकुलेशन को देख रहे हैं क्या मतलब दो घंटे का पेपर में दो सौ क्वेश्चन भी है और उसमें इतना सारे कैलकुलेशन, थोड़ा सा भी तो रहम कीजिए एसएससी। अब यहाँ पर देखिए जब इसको आप काटेंगे एक के वैल्यू निकल के आ जाएगा यहाँ से दो लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस अपन में कितना हो जाएगा वन थ्री फाइव और ये हो जाएगा दस। पाँच से काटेंगे दो बार में यही जाएगा पाँच दूनी का दस और दो सौ सात बार में दो सौ सात से ये कितने बार में कैंसिल आउट हो जाएगा, हालांकि ये कैंसिल आउट हो जाएगा लेकिन फिर भी यार दो घंटे का पेपर ऊपर से दो सौ क्वेश्चन होते हैं, पचास रीजनिंग का पचास मैथ का। आप समझ सकते हैं कि उनमें भी इतने सारे कैलकुलेशन देंगे तो लड़का कैसे कर पाएगा। अब देखिए यहाँ पर इस काटेंगे तो ये कितने बार में जाएगा, बाईस सौ आठ बार में जाएगा। कितना बाईस सौ आठ बार में जाएगा। हमें निकालना क्या है, सीपी निकालना है, कॉस्ट प्राइस, तो ये भी कितना होगा सौ गुना ज़्यादा होगा, मल्टीप्लाई करेंगे सौ तो ये हो जाएगा दो लाख बीस हज़ार आठ सौ, दो लाख बीस हज़ार आठ सौ इसका क्रय मूल्य आएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।